गुड मॉर्निंग क्लास, बच्चों, आज हिंदी बन में मैं आपको निवंद पढ़ा रही हूँ, इसके पहले भी मैंने निवंद में आपको दो टॉपिक पढ़ाया है, सैनिक और अच्छी आदती, तीसरा टॉपिक मैं आज आप लोगों को दे रही हूँ, मेरा देश भार यानि अपने देश के बारे में हम कुछ जानेंगे, तो इसे आप याद भी कर लिजेगा, इसे भी मैंने पॉइंट्स में लिखा है, ताकि याद करने में आपको आसानी हो, और लिखने में भी आपको ज़्यादा आसानी हो, तो चलिए, आज हम नया निवंद पढ़ते हैं मेरा देश भारत, इसमें मैंने पहले पॉइंट के रूप में चुना है, भारत मेरा देश है, यानि हम जिस देश की निवासी हैं, हमें सबसे पहले उस देश के बारे में बताना होगा, कि हम किस देश की निवासी हैं, तो मैंने लिखा यहाँ, भारत मेरा देश है, चुकि कि हम सभी भारतवासी हैं दूसरी नंबर पर मैंने लिखा भारत को इंडिया तथा हिंदुस्तान भी कहा जाता है तो बचों भारत का प्राची नाम हिंदुस्तान भी है और अंग्रेजी में हम इसे इंडिया भी कहते हैं भारत नाम राजा भरत के नाम पर हमारे देश का तीसरे नमबर पर मैंने लिखा, इसकी राजधानी दिल्ली है, यानि भारत की राजधानी दिल्ली है, हर देश का अपना एक कैपिटल होता है, तो हमारे देश का, भारत देश का कैपिटल है, दिल्ली चौते नमबर पर मैंने लिखा है, मूर भारत का राश्ट्रे पक्षी है, या जानना आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है बच्चों, कि हमारे देश का राश्ट्रे पक्षी कौन है, तो हम कहेंगे, हमारे देश का राश्ट्रे पक्षी मूर है, और दूसरा मैंने लिखा बाग राष्ट्रे पशू है ये भी जानना आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है कि हमारे देश का राष्ट्रे पशू बाग है तो मैंने इसे यहाँ पर एक लाइन में जोड दिया है कि मूर भारत का राष्ट्रे पक्षी है और बाग राष्ट्रे पशू है अगले नंबर पर मैंने लिखा है कमल भारत का राश्ट्रिय फूल है यानि अपने देश के राश्ट्रिय फूल के बारे में हमने यहाँ पर बताया कि कमल भारत का राश्ट्रिय फूल है और बरगत राश्ट्रिय विरिक्ष है अपने देश के राश्ट्रिय विरिक्ष के बारे में भी हमें यहाँ पर जानकारी मिली कि बरगत हमारे देश का राश्ट्रिय विरिक्ष है तो इन दोनों को मैंने एक लाइन में जोड़ दिया कि कमल भारत का राश्ट्रिय फूल है और बर्गत राश्ट्रिय व्रिक्ष है चठे नमबर पर हमने लिखा भारत का राश्ट्रिय गान जन गन मन है और राश्ट्रिय गीत वंदे मात्रम है यहां बच्चों आप लोगों को ध्यान देने वाली बात यह है कि कीत और गान दोनों अलग-अलग है इसे आपको ध्यान देना होगा कि हमारे देश का राष्ट्रे गान जनगनमन है और राष्ट्रे गीत वंदे मातरम है इसे आप कभी एक साथ मत मिलाईएगा क्योंकि गान और गीत पर आप ध्यान दीजेगा ये भी आप लोगों के लिए जानकारे के लिए बहुत जरूरी है इसे आप जान लेजिए कि आप दोनों को में अंतर रखिएगा यानि गान और गीत में तो इसे भी मैंने यहां पर एक लाइन में जोड़ दिया है कि भारत का राष्ट्रि अब मैंने खेल के बारे में बताया कि हमारे देश का राष्ट्रिय खेल हौकी को चुना गया है तो साथमे नंबर पर लिखा कि हौकी भारत का राष्ट्रिय खेल है अब मैंने यहां धर्म के बारे में लिखा कि भारत में कई धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं यानि यहां बिभिन धर्मों को मानने वाले लोग आपस में मिल जूल कर रहते हैं उदारन के लिए मैंने यहाँ पर सिर्फ लिख दिया है कि हिंदू, मुस्लिम, सीख, इसाई, इसे आप ध्यान दीजेगा कि यहाँ विभिन धर्म के मानने वाले लोग आपस में मिल जूल कर रहते हैं अगली लाइन में मैंने लिखा देश का आदर्श वाक्य सत्य मेव जैते हैं तो यहाँ बच्चों यह भी याद रखने वाली बात है कि हमारे देश का आदर्श वाक्य जो है सत्य मेव जैते यानि सत्य के रास्ते पर चलने वाला हमारा देश है और सत्य की हमेशा जीत होती है अपनी इसी आदर्श वाके को के सहारे हमारा देश जो है आगे बढ़ रहा है और हमेशा नियाय में भी वह सत्य की ही जीत होती है तो हमारा देश जो है सत्य के रास्ते पर चलने वाला देश है अगले लाइन में मैंने लिखा भारत के ज़्यादा तर लोग खेती करते हैं जो काफी मेहनती हैं तो यहां बच्चों आप जान लीजे कि हमारे देश में करीब 80% लोग जो हैं वे खेती पर निर्वर करते हैं यानि अपनी जीव का यापन के लिए वे खेती करते हैं और काफी मेहनती भी होते हैं तो हमारे देश की 80% जनता जो है वह खेती पर ही आधारित हैं तो यहाँ पर मैंने इस लाइन को जोड़ दिया कि भारत के ज्यादा तर लोग खेती करते हैं जो काफी मेनती होते हैं और लास्ट में मैंने लिखा कि हमें अपनी देश भारत पर गर्व है और हमेशा रहेगा तो यहाँ पर इस लाइन को लिख करके मैंने इस निवंद को समा तो इस तरह से मैंने यहां पर 11 पॉइंट लिखे हैं इसे मैं जब भी पीडियप में भेजूंगे आप लोगों को तो इसे और भी छोटा बना दोंगी यहां समझाने के लिए मैंने यहां पर राश्ट्रिय पक्षी, राश्ट्रिय पशू, राश्ट्रिय फूल, राश्ट्र व्रिक्ष, राष्ट्रिय गान, राष्ट्रिय गीत और राष्ट्रिय खेल को जोड़ दिया है ताकि आपको अपने देश भारत के बारे में ये जानकारी होना ज़्यादा जरूरी है जब मैं पीडिय भेजूंगी तो आप उसे क्लासवर कॉपी में उतार लिजेगा और याद कर लिजेगा तो ये तीन टॉपिक जो है आपके अच्छी आदतें सैनिक और मेरा देश भारत ये तीनों टॉपिक आपके फाइनल के लिए हैं जो आपके एक्जाम में आएगा तो आप इस टॉपिक को याद कर लिजेगा और पॉइंट्स में ही लिखेगा तो आपको लिखने में भी आशानी होगी और याद करने में भी आशानी होगी तो आज के लिए तना ही थैंक्यू क्लास